एंटेलिया जैसी महल में रहने वाली नितामबानी जब बनारस की गलियों में निकली तो उनकी साधगी ने फैंस का दिल जीत लिया वो किसी बड़े रेस्टोरेंट में जाने के वजाए पहुँच गई छोटी सी चाट के दुकान पर जहां उन्होंने बड़े मज़े से दुकान पर बैट कर टमाटर चाट और आलुटिकी के मज़े लिए चाट खाते निता अमबानी का ये वीडियो शोशल मेडिया पर काफी देखा जा रहा है जिसमें देश के बड़े उगोगपती मुकेश अमबानी की पतनी और एलाइंस पाउंडेशन की प्रमुख निता अमबानी बनारस की गलियों में चाट खाती नजर आ रही हैं उनके चेहरे का एक्सप्रेशन देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उन्हें काशी की चाट कितनी स्वादिस्ट लग रही हैं वारल वीडियो में आप देख सकते हैं चाट खाते खाते निता अमबानी दुकानदार से रेसिपी भी पूछ रही हैं कि ये कैसे बनाई इसमें क्या-क्या मसाले डाले हैं उसके बाद नीतामबानी चार्ट के लिए दुकांदार की तारीफ करती हैं वही नीतामबानी के मुँ से अपनी तारीफ सुनते ही दुकांदार ने हाग जोड़ कर उनका स्वागत किया चार्ट खाने के बाद जब नीतामबानी अपनी चेयर से उठकर जाने लगी तब दुकान के मालिक ने काशी विश्वनाद धाम कोरिडोर का प्रतीक उन्हें उपहार के तौर पर भेंट किया इसके बाद दीतामबानी ने एक एक कर दुकान के स्टाफ से मुलाकात की इतना ही नहीं वहां मौचूद एक बच्ची पर उन्होंने अपना प्यार भी लुटाया अरवो की मालकिन नितामबानी का ये अनोखा अंदास देख हर कोई हैरान रह गया दुकान के अंदर से बाहर तक हर कोई इन खास पलो को अपने कैमरे में कैद करने के लिए बेकरार नजर आया बता दे कि अपने छोटे बेटे अनन्त की शादी से पहले सोमबार को नितामबानी वारा नसी पहुँची थी यहां उन्होंने सबसे पहले काशी विश्वनात के दर्शन किये फिर अपने बेटे की शादी का निमंतर्ण बाबा काशी विश्वनात को दिया बहरहाल नितामबानी की सादगी की ये तस्वीरे आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट में जरूर बताए